Hello friends, welcome to my channel. तो आज हम बनाने जा रहे हैं एक ऐसी recipe जिसे बनाना बहुत ही आसान है और ये जल्दी से बनकर तैयार हो जाती है और इसमें बनाने के लिए हमें oil की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं होती और ये बहुत ही हेल्दी recipe है। तो आप इसे बनाकर ज़रूर ट्राई कीजिए। आज मैं आपके साथ इसी recipe को शेयर करने वाली हूँ। तो इस recipe के लिए सबसे पहले हमें चाहिए टमाटर। मैंने यहाँ पर आठ से दस पके हुए लाल टमाटर लिए हैं। आपको भी यहाँ पर लाल टमाटरों का यूज़ करना है, कच्चे टमाटर आपको यूज़ नहीं करना है। उसके बाद हम ले लेंगे यहाँ पर आटा और आधा ले लेंगे बेसन। आपको इसमें बेसन की मात्रा ज़्यादा रखनी है और आटे की मात्रा कम रखनी है। आप चाहो तो इसे प्योरली बेसन से भी बना सकते हो। मैंने इसे प्योरली बेसन से बनाया। साथ में डाले हैं मैंने दो कटे हुए प्याज और डाली है साथ में लाल मिर्च। मैंने यहाँ पर दो चम्मच लाल मिर्च का यूज़ किया था क्योंकि जो आटा होता है उसमें लाल मिर्च ज़्यादा चाहिए होती है। उसके बाद डालेंगे एक चम्मच हल्दी पाउडर, साथ में ली है अजवाइन जिसे क्रश करके डाल देंगे और लिया है साथ में जीरा, इसको भी हम इसी में डाल देंगे। और मैंने यहाँ पर डाला था नमक। उसके बाद जो हमारे टमाटर थे उसको अच्छे से हमने बारीक काट लिया है, उसको हम इसी में डाल लेंगे। उसके बाद मैंने यहाँ पर लिया है धनिया पाउडर। ये जो हरा धनिया होता है उसको धूप में सुखाकर बनाकर तैयार किया हुआ धनिया है। अगर आपके पास में हरा धनिया अवेलेबल हो तो आप उसको डाल लीजिए। उसके बाद मैंने यहाँ पर डाला है इसमें oil. अगर आप इसमें oil ज़्यादा डालेंगे तो ये बहुत ही अच्छे बनकर तैयार होंगे। तो मैंने यहाँ पर ज़्यादा oil का यूज़ नहीं किया था। उसके बाद इसका आटा आपको बिना पानी डाले हुए लगाना है। ऐसे ही आटा लगा लीजिए, अच्छे से लग जाएगा टमाटर के पानी से। उसके बाद मैंने यहाँ पर ली है एक कढ़ाई। कढ़ाई में हम अच्छे से हाथ से अच्छे से oil लगा लेंगे चारों तरफ। और आपको यहाँ पर मोटी तली की बहुत मोटी सी कढ़ाई लेनी है। उसके बाद जिस तरीके से मैं जो आटा तैयार किया था लगाकर उसको जिस तरीके से एक कढ़ाई में चिपका रही हूँ, ये आसानी से चिपक जाता है। बस आपको इसे अच्छे से लगा देना है, मोटा पतला मत लगाइएगा, थोड़ा सा थिक लेयर ही लगानी है। अगर आप मोटा लगाएंगे तो ये जलेगा नहीं और बहुत ही अच्छे से बनकर तैयार हो जाएगा। तो देखिए जिस तरीके से मैं लगा रही हूँ, आप इस तरीके से अच्छे से लगा लीजिए। सो फ्रेंड्स, अगर आप मेरे चैनल पर नए हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और मुझे सपोर्ट कीजिए कि मैं आपके लिए इस तरीके की recipe लेकर आती रहूं। तो जिस तरीके से मैं लगा रही हूं इस तरीके से आप भी अच्छे से जो सारा आटा लगाकर तैयार किया था उसको चारों ओर अच्छे से लगा देंगे। देखिए मेरा आटा लगाकर कुछ इस तरीके से कंप्लीट हो गया है। इसके बाद मैंने इसे रख दिया है गैस पर और फ्लेम कर देंगे एकदम मीडियम। दो मिनट के लिए आप मीडियम फ्लेम पे चलाइए। उसके बाद आप इसे एकदम कम कर दीजिए और इसे अच्छे से पकने दीजिए। कुछ पंद्रह से बीस मिनट के बाद देखिए इस तरीके से आपको जो बेसन है वो पका हुआ मिलेगा। उसके बाद आपको एक चम्मच की हेल्प से या फिर चाकू की हेल्प से जिस तरीके से मैं निकाल रही हूँ इस तरीके से आपको इसको अच्छे से निकाल लेना है। आप चाहो तो चाकू पे oil भी लगा सकते हैं, लेकिन ज़्यादातर ज़रूरत नहीं पड़ती है।
देखिए कुछ इस तरीके से मैंने निकाल लिया। उसके बाद ये एक साइड से पक गया। अब हम इसे दूसरी साइड से पकाने के लिए रखेंगे। देखिए इसकी एक लेयर जो है वो कितने अच्छे से क्रिस्पी हो गई है। अब हम इसे दोनों तरफ से पका लेंगे कि जिससे बहुत अच्छे से पक जाए। उसके बाद देखिए जिस तरीके से हमने पहले लगाया था उसी तरीके से हम इसे उल्टा करके वापस से चिपका देंगे और ये बहुत ही अच्छे से और आसान तरीके से चिपक जाता है। उसके बाद हम इसे सेम उसी तरीके से वापस से ढक देंगे। जो बचे हुए छोटे-छोटे टुकड़े थे उनको भी मैंने बीच में इसी में डाल दिया है। अब हम इसे वापस से ढक देंगे और एकदम कम फ्लेम पे हम इसे फिर से 15 से 20 मिनट के लिए पकाएंगे। बाद में तो आप अगर 10 मिनट के लिए भी पकाएंगे तो ये अच्छे से गर हो जाएगा। देखिए किस तरीके से दोनों तरफ से एकदम अच्छे से क्रिस्पी क्रिस्पी सा पक गया है और ये खाने में उतना ही टेस्टी क्रिस्पी और लगता है जितना कि देखने में लग रहा है। देखिए पूरे के पूरे जो हमारे अच्छे से धापोड़े हैं वो बहुत अच्छे से पक गए हैं। बिल्कुल इसी तरीके से आपको बना लेना है। ये बहुत ही अच्छे से बनकर तैयार होते हैं और खाने में बहुत ही टेस्टी होते हैं। तो देखिए यहाँ पर मैंने जो सारे धापोड़े उनको निकाल लिया है। उसके बाद हम इसे एक बाउल में ट्रांसफ़र कर लेंगे। तो देखिए बनकर तैयार है मेरी धापोड़े की recipe. अगर आपको ये recipe अच्छी लगी हो तो मेरी वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और अपने फ्रेंड्स और फैमिली के साथ ज़रूर से ज़रूर शेयर करें। Thanks for watching.